नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका माखी रसोईसे में दोस्तों आज हम चावल के खीर के रेस्पी आपके साथ शेयर करेंगे जो कि हम सबके घरों में भारते हैं घर में बहुत ही कॉमन एक स्वीट डिश है कोई खुशी का मौका हो कोई पर्व कोई तिवार हो तो हम चावल के खीर जरूर बनाते हैं और मेरी ये रेसिपी में थोड़ा साई ट्विस्ट है थोड़ी सी अलग तरीके से हम ये खीर बना रहे हैं तो मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट प्लीज वीडियो का एंड तक जरू ड़न हो गई है और इसमें हम डाल रहे हैं एक चम्मच गी पईले से डाल दीए थे एक चमच और डाल दीए onion और इसमें हम ये पांच इलाइची लिए है लेकिन हम इस तरह से बना रहे हैं और साथ में ये है पंच मीवा कोई भी ड्राइफ रूट साप अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग अपने श्रद्धा के नसार उसकी क्वांटिटी एड़ेस्ट कर सकते हैं हम यहाँ पे काजू लिए हैं इसे दो भागों में काट लिए हैं पतली-पतली छोटे-छोटे टुकड़े जो हैं नारियल के हैं मखाने को छोटा-छोटा टुकडा कर लिए हैं चिरॉन जी मुझे खीर में चिरॉन जी बहुत पसंद आती है तो इसलिए हम खीर हो या फिर हलवा हो चिरॉन जी जरूर डालते हैं और ये है किशमिस इसे हम धो कर लिए हैं तो जो इलाइची है वो हमारी क्रैकल कर चुकी है और ये है पंचमेवा इसे भी इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा भून लेंगे पिनाट के करे भूनना है जादा ने भूनना है और इसमें हम डाल रहा है ये दो मुठी से भी कम चाबल है धो के और इसे रख लिए थे तो हम एक लीटर दूद की खीर बना रहे है तो ये दो मुठी हम चाबल ले लिए हैं चाबल जादा पुराना नमना हो कोई भी चावल ले सकते हैं लेकिन जो नया चावल होता है या गोविन भोख एक चावल आता है उसके खीर बहुत अच्छी बनती हैं यह नॉर्मल चावल ही लिए हैं जादा पुराना नहीं होना चाहिए तो बस एक मिनट हम चावल को भून लिये हैं और इसमें हम डाल देते हैं दूद, ये पहले से गरम क्या हुआ दूद है, पुल पैट मिल्क और इसे अब हमें चलाना नहीं है, बिलकुल धीमी आज पर, बस इसे पकने देजिए जब एक मलाई की परत आजाएगे, फिर हम इसे चला लेंगे एक बार, ये देखिए, ये दूद को जब हम छोड़ देते हैं ऐसे दीमी आज पर पकते-पकते, तो ये उपर ऐसे मलाई सी जम जाती है, तो बस थोड़ा सा इसे मिक्स करते हुए, हलका सा चलाएंगे और फिर से इसे पकने के लिए छोड़ देंगे, बिलकुल धीमी आज पर और खुला बिलकुल, तकरीबन 20 मिनाट के बाद हमारी जो खीर है वो देखिए, काफी गाड़ी हो चुकी है और दूद बिलकुल सूख चुका है, तो अब हम इसमें पाइनली चीनी डाल देते हैं, आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग डालिए, मिक्स करके 2-3 मिनाट पर समय से और पकाएंगे, जो खीर है हमारी तयार हो जाएगी, देखिए काफी गाड़ी से खीर तयार हुई है, और इसको थोड़ी देर और हम पकाएंगे, थोड़ा ठंदा होगा, थोड़ी ठंडी खी केसर भी डाल देते हैं, तो दोस्तों खीर बनकर बिलकुल तयार है, मेरी इस रेसिपी को आप ट्राय करके खीर बनाएगा, अब की बार जब बनाएं तो बिलकुल बहुत ही अच्छी, बिलकुल मलाई की तरह, रबड़ी की तरह, खीर का स्वाध आता है, बहुत टेस्टी बनकर तयार होती है, तो आप इस रेसिपी को ट्राय करें, बहुत सिंपल सी रेसिपी है, हर घर में खीर बनती है, तो ट्राय करके आमें जरूर बताएगा कि आपको कैसी लगी पसंद है, तो प्लीज लाइक कर दीजेगा, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर लेज सब्सक्राइब